पटना में मेट्रो का काम चल रहा है ये बात तो आप कई साल से सुन रहे होंगे लेकिन सवाल है कि आखिर कब पटना में मेट्रो दोड़ेगी आज हम आपको इससे जुड़े हर सवाल का जबाब देंगे सबसे पहले ये जान लिजिए कि पटना सहर में कुल 32 किलो मेट्रो का संचालन होगा 18 किलो मेट्रो अंडरगराउंड चलेगी जबकि एलिवेटेड ट्रैक पर चलने के लिए 14 किलो मेटर एरिया चिन्नित किया गया है वैसे तो मार्स 2023 तक मेट्रो के पहले चरण का काम पूरा करने का लच्छ रखा गया है लेकिन काम धीमी गती से चलने के कारण समय पर पूरा होने की कम उम्मीद है अधिकारियों का कहना है कि 2024 के अंद तक पटना में मेट्रो ट्रेनों का संचालन सुरू हो जाएगा मेट्रो परियोजना के काम की सुरुवात पिछले साल हुई है अभी मलाही पकड़ी पर काम चल रहा है वहां से प्रथम चरण में ISBT बैरिया तक के कोरिडोर का निर्मार होना है ISBT के पास मेट्रो का डीपो भी बनना है महज 5% काम हुआ है पत्ना में जिस रूट पर मेट्रो का परिचालन होगा वहां पर नीजी और व्यवसाइक वाहनों का सड़क से ऐसे ही दबाव कम हो जाएगा पत्ना में सबसे अधिक जाम की समस्या मुख्य सहर में है यहां मेट्रो अंडरग्राउंड रहेगी इसलिए सड़क जाम की समस्या कम हो जाएगी अब सरों का कहना है कि प्रतीक 2 किलोमेटर में एक स्टेशन बनाया जा रहा है मेट्रो में कम समय में अधिक दूरी तै कर सकेंगे खास कर नौकरी, कॉलेज स्टुडेंट और ब्योसाय करने वाले लोगों को काफी सुविदा होगी जिन इलाकों में सरकारी और प्राइवेट दफ्तर हैं वहां मेट्रो जाएगी खास कर सचीवाले के पास कार्याले अधि में काफी भीड होती है इसलिए विकास भवन के पास भी मेट्रो का एक स्टेशन दिया गया है पतना मेट्रो परियोजना के लिए दो कोरिडोर बनाये जाएंगे इसमें पहला कोरिडोर दानापूर से जगनपूरा तक होगा यह कोरिडोर 17.933 किलोमीटर का होगा इस कोरिडोर में सगुना मोर, RPS मोर, पाकली पुत्रा, रूकनपूरा, पतना जू, विकास भवन, विद्दुद भवन, पतना रेलवे स्टेशन, मीठापूर, रामकृष्णा नगर, जगनपूरा में मेट्रो रेलवे स्टेशन बनाये जाएंगे पहले कोरिडोर में कुल 14 मेट्रो स्टेशन बनाये जाएंगे मेट्रो के लिए दूसरा कोरिडोर, पतना रेलवे स्टेशन से पाकली पुत्र बस टर्मिनल तक 14.564 किलोमीटर का होगा इसमें आकाश्वानी, गाधी मैदान, PMCH, पतना इन्वस्टी, मोईनूलहके स्टेडियम, राजेंद्र नगर, मलाही पकड़ी, खेमनी चक, भूतनाथ, जीरो मायल मेट्रो स्टेशन होगे दूसरे कोरिडोर में 12 मेट्रो स्टेशन बनेंगे